और इसी बीच बड़ी खबर, भारत ऑस्ट्रेलिया महामुकाबला लगातार जारी है। टीम इंडिया के 9 विकेट गिरे हैं। ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया का महामुकाबला लगातार जारी है और बता दें आपको ये महामुकाबला जारी है और इसी बीच आपको ये बड़ा अपडेट दे रहे हैं कि 9 विकेट गिरे हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया महामुकाबला लगातार जारी है और सभी इसी पर नजर लगाए बैठे हैं। बता दें आपको इसी बीच ये बड़ा अपडेट इस वक्त आप दे रहे हैं आपको, 9 विकेट गिरे हैं। लगातार मैच जो है जारी है, महामुकाबला खेला जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच ये महामुकाबला है। टॉस में जो है ऑस्ट्रेलिया जीता और ऑस्ट्रेलिया ने पहले बॉलिंग चुनी और बल्लेबाजी। बता दें आपको अभी 9 विकेट गिरने का अपडेट आपको इस वक्त दे रहे हैं। लगातार महामुकाबला जारी है। टीम इंडिया के 9 विकेट गिरे हैं। तो महामुकाबले पे सबकी नजर है, सभी निगाहें इस पर लगाए बैठे हैं। दुआओं का दौर भी लगातार जारी है। ये बड़ा मैच इतने लंबे वक्त बाद जो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच खेला जा रहा है, हर कोई यही सोच रहा है, आश्वस्त है ये लेकर के कि इंडिया इस बार जीतेगा। और ये महामुकाबला जारी है, दुआओं का दौर हर जगह जारी है, प्रार्थनाएं हो रही हैं। बता दें दिग्गज जो हैं पहुंचे हैं आज के मैच को देखने के लिए, दिग्गज पहुंचे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद भी पहुंचे हैं नरेंद्र मोदी स्टेडियम में और इस मैच को देखा जा रहा है। बॉलीवुड स्टार्स भी यहां पर पहुंचे हैं।
भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच महामुकाबला जारी और 9 विकेट अभी तक इंडिया के हो चुके हैं। जैसी बल्लेबाजी की उम्मीद थी वैसी बल्लेबाजी भारतीय टीम ने दिखाई नहीं, भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने दिखाई नहीं। अब पूरी जिम्मेदारी, पूरा दारोमदार है गेंदबाजों पर। जी हां, गेंदबाजों पर ही पूरी जिम्मेदारी है अब भारत को वर्ल्ड कप दिलाने की। बल्लेबाजी में जो कुछ हुआ वो अब भूल जाइए, वो पास्ट की बात हो गई, लेकिन गेंदबाजी से अब इस मैच को जीता जा सकता है। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत के गेंदबाज शानदार फॉर्म में हैं इस समय।
मोहम्मद शमी की बात हो, सिराज की बात हो, बुमराह की बात हो, कुलदीप यादव की बात हो, सब अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। तो अब इन्हीं गेंदबाजों से हम उम्मीद लगा सकते हैं। पूरा देश इन्हीं गेंदबाजों से उम्मीद लगाए बैठा है कि गेंदबाज अब कोई कमाल करके दिखाएं और तीसरी बार देश को वर्ल्ड कप दिलाएं। 238 रन हो चुके हैं और 3 गेंदों का खेल बचा हुआ है पहली पारी में। अब इन 3 गेंदों में कितना स्कोर भारत कर पाता है यह देखने वाली बात होगी। और एक और गेंद डॉट, 2 गेंदों का खेल बचा हुआ है पहली पारी के लिए। 238 रन भारत ने लगा दिए हैं स्कोरबोर्ड पर। हालांकि मैदान बड़ा है, गेंदबाजों के लिए मुफीद पिच है, बल्लेबाजी थोड़ी सी कठिन है इस मैदान पर, लेकिन फिर भी 270-280 स्कोर की उम्मीद थी कि इतना स्कोर अगर टीम इंडिया बना लेती है तो कड़ी टक्कर दे सकती है, लेकिन फिर भी उम्मीद पर दुनिया कायम है। जिस तरीके से भारतीय गेंदबाज परफॉर्म कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे वर्ल्ड कप में, तो कुछ भी हो सकता है भाई साहब, कुछ भी हो सकता है। 239 रन हो चुके हैं, कुछ भी हो सकता है। जिस तरीके से भारतीय गेंदबाजों ने प्रदर्शन किया है, इसी ऑस्ट्रेलिया को 200 रन नहीं बनाने दिए थे हमने लीग मैच में, वही ऑस्ट्रेलिया हमारे सामने है। 239 रन का स्कोर खड़ा कर दिया है। हालांकि बल्लेबाजी भी ऑस्ट्रेलिया की अच्छी है, लेकिन हमारे गेंदबाज भी किसी से कम नहीं। मोहम्मद शमी तो आपको याद ही होंगे, सेमीफाइनल में 7 विकेट लिए थे न्यूजीलैंड के। तो कुछ ऐसा ही मुकाबला देखने को मिलेगा। और ये आखिरी बॉल पर 2 रन भारतीय बल्लेबाजों ने बनाने की कोशिश की, लेकिन नहीं बना। 240 रन, जी हां, 240 रन टीम इंडिया ने यहां पर बनाए हैं। 241 रनों का टारगेट दिया है। 10 विकेट हो चुके हैं, टीम इंडिया ऑल आउट हो चुकी है। जी हां, टीम इंडिया ऑल आउट हो चुकी है यहां पर।
तो भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच ये मुकाबला जारी, पहली पारी खत्म हुई, 241 रन का टारगेट यहां पर दिया है। 240 रन टीम इंडिया ने बनाए हैं, 241 रन का टारगेट यहां पर दिया है टीम इंडिया ने। विराट कोहली ने 54 रन बनाए और शानदार गेंदबाजी हम कहेंगे ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों ने की है, लेकिन अब पूरा दारोमदार भारतीय गेंदबाजों पर। केएल राहुल ने 66 रन की पारी खेली, विराट कोहली ने 54 रन बनाए हैं। रोहित शर्मा ने एक अच्छा स्टार्ट दिया था, 31 बॉलों में 47 रन बनाए थे। केएल राहुल भी संघर्ष करते हुए नजर आए, अच्छी पारी, 66 रन की पारी उन्होंने खेली। सूर्यकुमार यादव ने 18 रन बनाए, मोहम्मद सिराज ने 9 रन बनाए हैं। तो देखिए, पूरी जिम्मेदारी है भारतीय गेंदबाजों पर। भारतीय गेंदबाज कैसा प्रदर्शन करते हैं अपनी गेंदबाजी में, उस पर निर्भर करेगा कि टीम इंडिया इस वर्ल्ड कप को जीतेगी या नहीं, तीसरी बार खिताब अपने नाम करेगी या नहीं करेगी। अब गेंदबाजों पर ही निर्भर करता है सब कुछ। पूरी देश की निगाहें अब भारतीय गेंदबाजों पर। मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव और मोहम्मद शमी, जो कि तुरुप के इक्के हैं इस वर्ल्ड कप के लिए। तो वैभव हमारे सहयोगी इस समय न्यूज रूम से हमारे साथ जुड़ गए हैं। वैभव, बल्लेबाजों ने जो कुछ किया वो ठीक है, चलिए ठीक है, 240 रन स्कोर है टीम इंडिया का, 241 रन का टारगेट है। अब इस गेंद पर, जो मेरे हाथों में गेंद है, इस गेंद पर सब कुछ निर्भर करेगा। इस गेंद को फेंकने वाले गेंदबाजों पर निर्भर करेगा कि टीम इंडिया ये वर्ल्ड कप जीत पाती है या नहीं। लेकिन पूरी उम्मीद है गेंदबाजों से, क्योंकि गेंदबाजों ने घातक गेंदबाजी की इस पूरे वर्ल्ड कप में। वैभव।
जी देखिए, बिल्कुल सुमित, मैं आपको बता दूं कि अभी भी निराशा नहीं आनी चाहिए और भारतीय फैंस को निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके की गेंदबाजी ऑस्ट्रेलियन गेंदबाजों ने की है, चाहे पैट कमिंस की बात करें, श्रेयस अय्यर को आउट किया, विराट कोहली को आउट किया, या फिर मिचेल स्टार्क की बात करें, शुभमन गिल को आउट किया, एडम ज़ैम्पा की बात करें, बुमराह को आउट कर दिया। आप देखें कि सभी गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की है। और ये जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, इसकी जो एवरेज स्कोर है पहली बैटिंग करते हुए पहली टीम की, वो 237 है और उस हिसाब से अगर देखें तो 241 रनों का लक्ष्य भारतीय टीम ने रखा है। तो कहीं ना कहीं हम ये देख सकते हैं कि पार स्कोर से तो पार चली गई है भारतीय टीम।
अब अगर ये गेंदबाज, हमारे जो गेंदबाज हैं जो कि इस वक्त दुनिया के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज हैं, चाहे मोहम्मद शमी हो, जसप्रीत बुमराह हो, रविंद्र जडेजा हो या कोई भी गेंदबाज हो, इस वक्त बेहतरीन गेंदबाजी सभी गेंदबाज कर रहे हैं। और अगर शुरुआती झटके, शुरुआत में 5 ओवर के अंदर या 3 ओवर के अंदर कहीं ना कहीं अगर 2 या 3 विकेटें जल्दी निकलती हैं, डेविड वार्नर, ट्रेविस हेड या फिर हम बात करें मार्नस लबुशेन, अगर ये विकेट जल्दी गिरती हैं इन बल्लेबाजों की तो हम भी ऑस्ट्रेलिया के ऊपर चढ़ाई कर सकते हैं। और ये बिल्कुल ऐसा नहीं है कि उनके ऊपर दबाव नहीं होगा। 1,32,000 फैंस इस वक्त नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मौजूद हैं और देखिए कि वो दबाव इतना ज़्यादा होगा कि जब ऑस्ट्रेलिया की टीम बल्लेबाजी करने के लिए आएगी तो हर बॉल पे वो शोर देखने के लिए मिलेगा कहीं ना कहीं। और अगर एक आधा विकेट जल्दी गिरा, 2 विकेटें जल्दी गिरी तो हम भी चांस ले सकते हैं। और फिर शमी तो आपको पता है कि अगर चल गए तो 7 विकेटें अकेले ले गए थे। और फिर रविंद्र जडेजा हर बार हर दफा ग्लेन मैक्सवेल को, डेविड वार्नर को आउट किया है और स्टीव स्मिथ के खिलाफ हमेशा रविंद्र जडेजा का रिकॉर्ड अच्छा रहा है, चाहे हम आईपीएल में देखें, टेस्ट मैचेस में देखें, वनडे में देखें। तो जडेजा भी है, कुलदीप भी हमने देखा स्पिनर्स को मदद मिल रही थी, पिच हल्का सा धीमा खेला है, ये बात ध्यान में रखनी होगी कहीं ना कहीं। और अगर चले हमारे गेंदबाज भी चले और धार है हमारी गेंदबाजी में, तो विश्वास कहीं ना कहीं अभी भी रखना होगा। और 241।
Amazing, absolutely amazing fielding. So I'm just hoping our bowlers really make it for us today and we field just as well.
नहीं देखिए, रोहित शर्मा ने बैटिंग की शुरुआत बहुत शानदार तरीके से करी, बहुत फास्ट उस पर रन रेट पे जा रहा था, अचानक से वो विकेट गिरे हैं। कहीं ना कहीं श्रेयस अय्यर का तुरंत आउट हो जाना, उससे टीम के बाकी लोगों के ऊपर प्रेशर आया। विराट कोहली से जो उम्मीदें थी कहीं ना कहीं थोड़ी सी टूटी हैं और ऐसा नहीं है प्लेयर्स खुद में निराश नहीं होंगे, कहीं ना कहीं पिच में ऐसी चीज है जो मतलब कहीं ना कहीं बैट्समैन को बैटिंग के लिए टफ पड़ रहा था और वो चीज ऑस्ट्रेलिया को भी फेस करनी पड़ेगी। तो हमें लगता है भले ये लो स्कोरिंग मैच है लेकिन इंडिया वर्ल्ड कप जीतेगा ऐसा विश्वास है। और शुरुआती 10 ओवर बहुत हद तक हमारी चीजों को बदलने में जो जीत की उम्मीद, जिस उम्मीद से आज यहाँ पे 7 बजे से हम लोग सवेरे से लगे हुए हैं, कल से पूरी तैयारियां हो रही हैं। और यहाँ की बात छोड़ दीजिए, पूरा देश 140 करोड़ देशवासी जो प्रार्थना, पूजा अर्चना, पाठ जिस तरह की चीजें सबने करी हैं, वो विश्वास रहेगा।
चलिए ठीक है, भोपाल का रुख कर लेते हैं। वासु हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वासु, पूरी उम्मीद अब गेंदबाजों पर, पूरी जिम्मेदारी अब गेंदबाजों पर है कि गेंदबाजी कैसी चलती है भारत की। और जैसा कि हम सब जानते हैं, शानदार गेंदबाजी वर्ल्ड कप में की है और एक रिकॉर्ड भी बनाया है गेंदबाजों ने। 96 विकेट लिए इस पूरे वर्ल्ड कप में, 100 विकेट लेने के करीब है। पूरी उम्मीद है कि गेंदबाज शानदार प्रदर्शन करेंगे, ये वर्ल्ड कप हमारा होगा।
निश्चित तौर पर सुमित देखिए, उम्मीद भारत कभी नहीं खोता और बुरी सी बुरी परिस्थिति में भारतीय टीम को जीतना आता है और हम लोग फाइट बैक करेंगे। और निश्चित तौर पर जिस तरीके की वहां की कंडीशंस है, पिच काफी स्लो खेला है और यही वजह है कि एक हाई स्कोरिंग मैच नहीं हो पाया है, हाई स्कोर भारत बनाने में कामयाब नहीं हुआ। हमारे साथ क्रिकेट एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, क्रिकेट के फैंस मौजूद हैं, उनसे पूरा समीकरण और ये पूरा गणित समझने की कोशिश करेंगे कि जो भारतीय टीम 400-400 रन कर रही थी वो आज 240 रन ही क्यों कर पाई और अब ऑस्ट्रेलिया को हम कितनी बड़ी चुनौती दे सकते हैं, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। अरुण वर्मा हमारे साथ हैं, सतीश कुमार जी हमारे साथ हैं, भोपाल के जाने माने क्रिकेट एक्सपर्ट हैं, शिवम मिश्रा हैं, नेशनल यूथ अवार्डी हैं और तमाम क्रिकेट के फैंस हैं, खिलाड़ी, उनसे बात करेंगे। अरुण जी, 240 रन कैसे देखते हैं इसे, डिफेंडेबल है या नहीं?
नहीं, बिल्कुल डिफेंडेबल है और जिस तरीके से शुरू में रोहित शर्मा खेल रहे थे तो बहुत ही अच्छी शुरुआत दी थी, लेकिन उसके बाद पिच की जो कंडीशन है वो पिच धीमा हो गया था, उसके बाद रन बनाना मुश्किल हो रहा था। लेकिन जिस तरीके से विराट कोहली और KL Rahul ने पार्टनरशिप करी वहाँ पर और दोनों ने अर्धशतक लगाए तो एक नींव रखी और यहाँ तक स्कोर पहुँचा है। और जो मध्यक्रम में फिर हमारे जो बैट्समैन आए जिन्होंने सिंगल सिंगल खेला उससे बहुत फ़ायदा मिला है और ये बिल्कुल सेफ है और हमारे बॉलर इसको बिल्कुल डिफेंड करेंगे।
ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी सतीश जी बिल्कुल उसको कमतर नहीं आंका जा सकता। डेविड वार्नर, टिम हेड जैसे तमाम नाम, लंबी फहरिस्त, इन्हें रोक पाना कितनी बड़ी चुनौती हो सकती है।
देखिए, ये जो सिनेरियो बना है, मुझे नहीं लगता ये सिर्फ ओवर एक्सपेक्टेशन का सिनेरियो है। विकेट दोनों के लिए सेम है, हर गेम में 350 नहीं बन सकते, इस विकेट पे तो 350 ना बनना मुश्किल ही था, नामुमकिन था इनफैक्ट। ये एक अच्छी क्रिकेट होगी और अभी भी अगर आप रेशो देखेंगे तो 60% इंडिया जीत रही है, 40% ऑस्ट्रेलिया के पास है, क्योंकि उनके पास एक नॉमिनल टारगेट है जो वो अचीव कर सकते हैं, लेकिन वो इतना आसान नहीं होगा, चाहे बैटिंग कितनी भी अच्छी हो।
शिवम, इंडिया के फैंस ने, युवाओं ने अभी उम्मीद तो नहीं छोड़ दी ना कहीं?
बिल्कुल नहीं। देखिए, हालांकि जैसी हमारी उम्मीद थी वैसा नहीं हो पाया, लेकिन हम देखेंगे बॉलिंग में जैसा कि हमारे समी पिछली बार बहुत अच्छे चले थे और मुझे लगता है पिच स्लो है और हम बहुत ही आसानी से ये मैच जीत सकते हैं।
ठीक है, अभी भी देखिए सुमित, उम्मीद पूरी बाकी है और हमारे साथ तमाम जो फैंस है वो इंडिया का झंडा बुलंद करे हुए।
बिल्कुल बिल्कुल वासु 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 एक और चीज वासु, ठीक है वासु, एक और चीज मैं आपसे यहां पर कहना चाहूंगा, एक और चीज मैं आपसे यहां पर कहना चाहूंगा।
जी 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 सुमित,
क्रिकेट में एक चीज कही जाती है वासु कि जो बल्लेबाज होते हैं वो हमें मैचेस जिताते हैं, लेकिन जो गेंदबाज होते हैं ना वो हमें टूर्नामेंट जिताते हैं। जैसा कि हमने सेमीफाइनल में देखा है और भी लीग मैचेस में देखा है, कई मैचेस में देखा है कि अगर गेंदबाज आपका अच्छा है, अगर आपकी गेंदबाजी अच्छी है तो आप आईसीसी टूर्नामेंट जीतने के हकदार हैं और टीम इंडिया डेफिनेटली हकदार इस वर्ल्ड cup जीतने की। वासु।
और निश्चित तौर पर देखिए, और अब पूरा दारोमदार ही सुमित मुझे लगता है गेंदबाजों पर होगा। और हमारे गेंदबाज है जो गेंदबाजी लाइनअप, हमेशा से ये कहा जाता था कि भारत में उतने अच्छे पेसर्स जो है वो प्रोड्यूस नहीं हो पाते, लेकिन इस बात को और इस पूरी जो एक प्रचलित एक चीजें जो चली आती थी उसको मौजूदा लाइनअप ने, गेंदबाजी लाइनअप ने लगभग लगभग खत्म कर दिया है। आप मोहम्मद शराज को देखिए, आप बुमराह को देखिए, आप शमी को देखिए, आज इन्हीं से उम्मीद कि इनके साथ स्पिनर भी जो है वो साथ देते हुए नजर आएंगे, क्योंकि ट्रैक स्लो है, टर्न मिलेगा जडेजा को, कुलदीप को।
बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि क्या है कि हमारे जो स्पिनर हैं उन्होंने भी बहुत अच्छी गेंदबाजी की है और पूरे वर्ल्ड कप में बेहतरीन विकेट निकाले हैं। पिछले मैच की अगर मैं बात करूं तो कुलदीप को सिर्फ एक ही विकेट मिला था, लेकिन अभी ये जड्डू और इनकी जो जोड़ी है, मैं आपको बता दूं कुलदीप यादव की, तो बहुत ही अच्छा। और ऊपर से हमारे जब सीमर्स आएंगे और अच्छी गेंदबाजी करके विकेट निकालेंगे तो एक प्लेटफॉर्म सेट करेंगे और फिर जैसे जैसे धीमा होगा तो बहुत मुश्किल होगा खेलने के लिए कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा को।
कुलदीप यादव और जडेजा को खेलना सुमित कहीं ना कहीं मुश्किल होगा। सर, इंडिया का गेम प्लान क्या होगा अब सेकंड इनिंग में जब ऑस्ट्रेलिया को रोकने वो जाएंगे?
देखिए, गेम प्लान तो बहुत सिंपल है, विकेट स्लो हो गया, लेकिन हमारे साथ जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो ड्यू रहेगा, क्योंकि ड्यू के रहते बॉल स्किट होगा और शायद बैट पे आ सकता है बस। लेकिन इंडिया जिस अचीवमेंट के साथ खेल रही है, जिस कॉन्फिडेंस के साथ खेल रही है, और एक बॉलिंग यूनिट जो हम बात कर रहे हैं, बॉलिंग यूनिट के साथ हमारा जो फील्डिंग यूनिट है वो भी वर्ल्ड नंबर 1 है, तो हमारे पास हर तरह का पॉजिटिव पॉइंट है। एक बस नेगेटिव है, that is dew.
Dew एक फैक्टर होगा सुमित, और ये फील्डिंग में भी इंडिया को कहीं ना कहीं परेशान कर सकता है।
हाँ
और फील्डिंग से सुमित मुझे एक बात याद आ रही है और उसका जिक्र जरूर होना चाहिए, ऑस्ट्रेलिया ने लाजवाब फील्डिंग की है। भारतीय बल्लेबाज जहां शॉट मार रहे थे ऐसा लग रहा था वहीं पर खिलाड़ी खड़े हुए हैं, और 11 खिलाड़ी ऐसी फील्डिंग कर रहे थे लग रहा था 15-16 लोग खड़े हुए हैं। तो ये भी हम एक्सपर्ट से समझने का कोशिश करेंगे कि फील्डिंग कितनी महत्वपूर्ण हो जाती है आज।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल वासु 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 ठीक बात है, ये बिल्कुल वासु, ये ठीक बात है कि ड्यू एक फैक्टर होगा, लेकिन जब गेंदबाजी चलती है ना भाई साहब, तो चाहे ड्यू आए या फिर बारिश ही क्यों ना आ जाए, जब गेंदबाजी चलती है तो भारतीय गेंदबाजों के सामने कोई टिक नहीं पाता। मैं वैभव आपके पास लौटूंगा। श्रीनिवास, आप क्या कुछ कह रहे हैं वहां के फैंस, कितनी उम्मीदें हैं भारतीय गेंदबाजों से, क्योंकि ये बॉल ही आज हमें वर्ल्ड कप जिताने वाली है। श्रीनिवास।
जी बिल्कुल, भारत के 140 करोड़ की जनता का उम्मीद और विश्वास अभी खोया नहीं है। भले ही बल्लेबाजी में बेहतरीन प्रदर्शन नहीं हो पाया, लेकिन बॉलिंग में अभी भी प्रदर्शन करना बाकी है। उन्हें उम्मीद है कि जो अभी जो बॉलिंग का जो सेकंड इनिंग का प्रदर्शन होगा उसको रोकेगी भारत की टीम ऑस्ट्रेलिया को। हमारे साथ कुछ क्रिकेट प्रेमी, इनसे जानते हैं कि अब जो ये मैच होगा किस नज़र से देखते हैं। क्या लगता है आप बताइए कि जो अभी बैटिंग जो प्रदर्शन था, अब बॉलिंग है,
बॉलिंग का प्रदर्शन बेहतर होगा, इसी उम्मीद के साथ हम लोग मैच देखने फिर से बैठेंगे।
एलईडी लगाया था आप लोगों ने, कैसा मजा आया?
बिल्कुल मज़ा आ रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा मतलब अपनी बारी खेले हैं इंडिया ने, और इस बार भी बॉलिंग भी इससे बेहतर हो सकती है और करेंगे भी और जीतेगी भी इंडिया ही।
241 का लक्ष्य दिया गया है, क्या लग रहा है बॉलिंग कैसी होनी चाहिए,
हाँ, उम्मीद है कुलदीप और सामी और सिराज काफ़ी अच्छा बॉलिंग करेंगे और हमारे देश के वर्ल्ड कप जिताएंगे।
क्या लगता है आपका?
छोटा स्कोर पे भी मैच जीते हैं और बालक चमत्कार दिखाएंगे। ये पूरा उम्मीद है कि इस बार का जो पहला नया स्टेडियम है कुछ ना कुछ इतिहास रचेगा। और इसके साथ ही यहाँ टोटल अगर स्कोर देखा जाएंगे तो बहुत छोटे छोटे लक्ष्य को भी पूरा किया गया है, बड़े बड़े विजेता को भी हराए हैं। पूरा उम्मीद है कि भारत इस बार भी वर्ल्ड कप लेके आएगा।
जी पूरा उम्मीद है इस बार भारत वर्ल्ड कप लाएगा। भले ही बल्लेबाजी में बेहतरीन प्रदर्शन नहीं किया हो, लेकिन बॉलिंग में प्रदर्शन अच्छा होगा, ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है। जी
बिल्कुल, उम्मीद नहीं छोड़नी है, उम्मीद नहीं छोड़नी है और भरोसा रखना है हमारे दमदार गेंदबाजों पर। वैभव हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं, युगल हमारे साथ जुड़ गए हैं। युगल, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है क्या? बिल्कुल युगल, बल्लेबाजों ने थोड़ा सा निराश किया, लेकिन निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इतनी घातक गेंदबाजी हमारे गेंदबाज कर रहे हैं कि अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं।
जी बिल्कुल सुमित।
और यही ऑस्ट्रेलिया, इसी ऑस्ट्रेलिया को हमने 200 रन के अंदर ऑल आउट किया है, ये नहीं भूलना है। प्रेशर ऑस्ट्रेलिया पर भी होगा क्योंकि ये वर्ल्ड कप का फाइनल है। युगल।
जी बिल्कुल सुमित, देखिए अभी एक इनिंग्स हुए हैं तो अभी उम्मीद बहुत है और जिस तरह से हमारे बल्लेबाज बैटिंग किए हैं उसके बाद हमारे बॉलरों पर भरोसा है। और सबसे खास बात यह है कि देखिए युवा है, हर वर्ग के लोग हैं और बेहतर लुत्फ उठा रहे हैं। हम सीधा बात करेंगे, क्या लगता है मैच को देखकर कहीं निराशा तो नहीं है?
बिल्कुल निराशा बिल्कुल नहीं है, बल्लेबाजों ने थोड़ा निराश किया, लेकिन हमारे बॉलरों के ऊपर हमें पूरा विश्वास है कि हमें बिल्कुल इस बार ट्रॉफी घर में ही रहेगा।
ये क्या क्या उम्मीद है, किससे?
इंडिया ही जीतेगी और क्या उम्मीद रहेगी।
कौन कौन बॉलर है जो आपको उम्मीद है उससे?
मोहम्मद शमी पे बहुत भरोसा है अभी, और स्टार्टिंग में जसप्रीत बुमराह बिल्कुल विकेट लेंगे, 2-3 विकेट तो वही लेंगे।
इस तरह से पूरे एलईडी में हजारों लोग एक साथ मैच देख रहे हैं, कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत बढ़िया अनुभव है अपना जी।
जी
और जडेजा अच्छा बॉलिंग करेगा, हमसे जडेजा ज्यादा उम्मीद है हमको जी।
जी। टीम जीतेगी?
पक्का जीतेगी, बिल्कुल जीतेगी।
क्या क्या कहेंगे आप?
टीम जीतेगी, इंडिया है कि है तो इंडिया को तो पहले लास्ट दम तक सपोर्ट करेंगे ही करेंगे। और जैसे कि रन थोड़े कम
दिल कुछ ज्यादा धड़क रहा है?
नहीं, तो ठंड ज़्यादा है अभी तो थोड़ा सा लग रहे हैं।
और भी लोग हैं हमारे बीच, बताएंगे। राजनीति के बाद पूरा एक मंत्रिमंडल सभी लोग बैठे थे, इस तरह के मैच कभी आप लोग देखे थे, कैसा लग रहा है?
ठीक है, ठीक है, ठीक है युगल, ठीक है युगल, मैं लौटूंगा आपके पास। राकेश यादव भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजनांदगांव में क्या कुछ कह रहे हैं क्रिकेट फैंस वो जान लेते हैं। राकेश, क्या कहना है क्रिकेट फैंस का, कितनी उम्मीदें अब वो लगाए बैठे हैं भारतीय गेंदबाजों से? बल्लेबाजों ने निराश जरूर किया है, लेकिन हम इस वर्ल्ड कप में अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, मैचेस जीत रहे हैं, तो गेंदबाजी के दम पर, और यही गेंद हमें आज वर्ल्ड कप जिताने वाली है। राकेश।
जी सुमित, निश्चित ही एक बार कह सकते हैं कि बल्लेबाजों ने कहीं ना कहीं हमें निराश किया है और 240 रन बनाई है भारतीय टीम ने और 241 का लक्ष्य दिया है। आइए जानते हैं, हमारे साथ क्रिकेट प्रेमी मौजूद हैं, युवा मौजूद हैं जो प्रोजेक्टर में यहाँ पे दिग्विजय कॉलेज के सामने मैच देख रहे हैं। कितनी उम्मीदें हैं, अभी भी कितनी उम्मीदें बाकी हैं और टीम इंडिया से क्या चाहते हैं वो? जी।
सबसे पहले तो भैया इंडिया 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 जीत रही है भैया, ऐसा है। और 240 का लक्ष्य बहुत अच्छा लक्ष्य दिया गया है इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को। अभी तो और आगे मैच बचा हुआ है और जिस प्रकार से हमारे बैट्समैन में रोहित शर्मा ने बहुत अच्छा स्टार्ट दिया, उस हिसाब से विराट कोहली ने अपना 50 कंप्लीट किया, के राहुल ने अपना 50 कंप्लीट किया और सूर्य कुमार यादव ने भी बहुत अच्छा सहयोग दिया। लास्ट के जो बॉलर्स हैं उन्होंने भी बहुत बढ़िया प्रेडिक्ट किया और आज की डेट में 240 रन बहुत बड़ा लक्ष्य है ऑस्ट्रेलिया के लिए। Thank you.
युवा और खेल प्रेमियों का कहना है कि 240 का लक्ष्य है वो बड़ा लक्ष्य है। अब जो बॉलर हैं उन पे पूरा दारोमदार है, लेकिन कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि जो बैट्समैन हैं उन्होंने कहीं ना कहीं जो खेल प्रेमी हैं, खिलाड़ी हैं, उनको निराश किया है। हमारे साथ और बहुत से लोग हैं, आइए जानते हैं कि वो क्या सोचते हैं, 240 का स्कोर कितना टफ रहेगा और क्या करके दिखा सकती है टीम इंडिया, इसके बारे में जानते हैं। जी बताइए।
240 तो बहुत है, 199 में जब फाइट कर सकते हैं इसमें तो जीत ही सकते हैं। हमारे बॉलर सभी फॉर्म में भी हैं,
तो
बिल्कुल ठीक बात कही, बॉलर सभी फॉर्म में है, बॉलर्स हमारे बेस्ट फॉर्म में चल रहे हैं भाई साहब।
लगातार बॉलरों से ही सिर्फ।
ऐसी गेंदबाजी अभी तक किसी भी टीम ने नहीं की है जैसी गेंदबाजी भारतीय गेंदबाज करते।
क्या ऐसी चीजें लग रही हैं, क्या कुछ इंटरेस्ट बना हुआ है?
सर मैच सर अच्छा चल रहा है, लेकिन सर अब बॉलिंग पे देखते हैं कि बॉलिंग शमी भाई से कैसे करते हैं बॉलिंग।
तो मतलब कुल मिला के जो निगाहें हैं वो बॉलर शमी के ऊपर टिकी हुई हैं।
Yes sir.
क्या नाम है आपका?
ना।
कैसा लग रहा है, क्योंकि फर्स्ट इनिंग कंप्लीट हो चुकी है, इंडिया ने एक टारगेट दे दिया है, क्या लगता है किस तरह की चीजें रहेंगी अब?
मतलब आज क्या बोलूँ, जीतना ही है इंडिया को, अगर ट्रॉफी लेनी है आज।
क्या कैसे, क्या रीजन लग रहा है, क्योंकि बॉलिंग अभी होनी है और भी चीज।
हाँ, यदि शमी और सिराज विकेट्स ले लें तो अच्छा है।
तो बिल्कुल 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 नन्हे नन्हे मुन्ने क्रिकेट फैंस को उम्मीद है कि भारतीय गेंदबाज शानदार प्रदर्शन करेंगे और शमी जो कि तुरुप के हैं भारतीय टीम के, वो आज फिर से विकेट लेंगे और टीम इंडिया की झोली में ही कप आएगा। मिथिलेश हमारे साथ इंदौर से जुड़े हुए हैं। मिथिलेश, क्रिकेट में कहा जाता है कि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, यहां पर हर प्रिडिक्शन फेल है। प्रिडिक्ट अभी कर रहे होंगे पूरी दुनिया की शायद ऑस्ट्रेलिया इस मैच को आसानी से जीत जाए, लेकिन वो कहते हैं ना क्रिकेट में कि जो बल्लेबाज होते हैं वो मैच जिताते हैं और जो बॉलर होते हैं वो हमें टूर्नामेंट जिताते हैं, और भारतीय गेंदबाजों के पास इस बात को साबित करने का एक सुनहरा मौका आज। मिथिलेश।
अच्छा, बिल्कुल सही कहा आपने, और लेकिन इस वक्त मेरे साथ जो इंदौर के क्रिकेट फैंस हैं उनसे ही बात करेंगे, इसका जवाब वो देंगे। क्या लगता है
इंडिया जीतेगी ना? जीतेगा जीतेगा, इंडिया ही जीतेगा।
क्या लगता है कौन विकेट लेने वाला है और कितने रन पे ऑस्ट्रेलिया ऑल आउट हो जाएगी?
शमी 8 लेगा विकेट और इंडिया ही जीतेगा।
इंडिया जीतेगा। इंडिया, शमी है, मोहम्मद सिराज है जो कि बहुत अच्छे बॉलर हैं और अच्छा विकेट लेने की उम्मीद भी रखते हैं, और हम सब यही जज्बा लेकर आए हैं यहाँ पर कि इंडिया जीतेगा।
आपने ऐसे कैसे सोच लिया कि दूसरा कोई जीत जाएगा? 100% हमारा इंडिया, हमारा 100% जो भी कस्टमर है वो 100 में ही जीतेंगे। तो आप ऐसा कैसे सोचते हो कि कौन जीतेगा?
अच्छा मिथिलेश, मिथिलेश मिथिलेश मिथिलेश, क्रिकेट फैंस शायद थोड़े आप हमारी बल्लेबाजी को देखकर निराश हो गए हैं, जरा चेयरअप कराइए, कहना गेंदबाजों के लिए चेयरअप करिए, जरा कराइए।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल
जी
जी बिल्कुल। अब वही जश्न की मैं तस्वीर दिखाना चाहता हूँ और दिखाना चाहता हूँ कि इंदौर में जोश कितना हाई है।
अर्जुन
मेरे तरफ से एक इंडिया के लिए, राह के पत्थरों को चकनाचूर होना चाहिए, वार चाहे एक हो भरपूर होना चाहिए।
क्या बात है, क्या बात है।
और बस इतना ही नहीं कि वो हार अपनी मान ले, वो हमारे सामने मजबूर होना चाहिए।
यही जज्बा, यही जज्बा और यही जुनून होना चाहिए।
देखिए, ये है इंदौर का जश्न और ये इंदौर का है जोश आई, ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं।
बिल्कुल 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 मिथिलेश, यही जज्बा और यही जुनून होना चाहिए।
और देखिए बिल्कुल
आज ऑस्ट्रेलिया को, आज कंगारुओं को हमारे गेंदबाज घुटनों पर लाके टेक देंगे। वासु, मैं आपके पास आ रहा हूं। वासु, अगर टेक्निकल रूप से हम देखें, ओस ड्यू की यहां पर बात हो रही है। ड्यू अगर आई, गेंदबाजों को दिक्कत होगी, फील्डर्स को भी दिक्कत होगी थोड़ी सी, क्योंकि बॉल जो होती है वो गीली हो जाती है, हाथों में सही से आती नहीं है। लेकिन अगर हमारे गेंदबाजों ने शुरुआती झटके ऑस्ट्रेलिया को दे दिए, कमर टूट सकती है ऑस्ट्रेलिया की। वासु।
आप बिल्कुल देखिए, और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर अब यही होने वाला है कि हमारे गेंदबाज शुरुआत में कितने विकेट लेने में कामयाब होते हैं और पावर प्ले में कितने ज़्यादा रन रोक पाते हैं। आपने ठीक कहा, ड्यू एक कहीं ना कहीं चैलेंजिंग फैक्टर होगा। शुरुआती ओवर्स को सर कैसे देखते हैं, कितने महत्वपूर्ण होने वाले हैं, कितने क्रूशियल इंडिया की दृष्टि से?
शुरुआत में हमें क्या है, बहुत अच्छी गेंदबाजी करनी पड़ेगी क्योंकि वो अटैक जरूर करेंगे। फिर जैसे ही विकेट धीमा होगा तो निश्चित रूप से उन्हें भी खेलने में बहुत ही प्रॉब्लम होने वाली कि जैसा बताया कि विलन बन सकता है ड्यू फैक्टर। और आईसीसी इवेंट में हमें जीतने का अनुभव है। हम ऑस्ट्रेलिया को 2002 में चैंपियंस ट्रॉफी में हरा चुके हैं, फिर उसके बाद 2007 में भी हम वर्ल्ड कप में हरा चुके हैं, T20 में 2011 में भी हम हरा चुके हैं, 2013 में भी। तो हमारे पास जीतने का बिल्कुल सुनहरा मौका है और अब आज इंडिया जीतेगी और निश्चित रूप से आप हराएंगे आज ऑस्ट्रेलिया को।
सर 3 का बदला 23 में पूरा होगा, क्योंकि फील्डिंग का जिक्र लगातार कर रहे थे और उसमें ड्यू विलन ये आपने टर्म दी। लेकिन ऑस्ट्रेलिया की जब हम फील्डिंग देख रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि 15 खिलाड़ी फील्डिंग कर रहे हैं और 40 से 50 रन उन्होंने रोके हैं कहीं ना कहीं।
आज इंडिया ने डेफिनेटली 300 रन ही बनाए, जो कि फील्डिंग से 240 रह गए हैं।
हाँ
तो ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि ये जो 15 खिलाड़ी खेले, हमें भी 17 खिलाड़ियों के साथ खेलना पड़ेगा ताकि हम इस चीज़ को और शॉर्ट कर पाएँ। हमारा 240 का टारगेट है जो कि बहुत ईजी नहीं है अचीव करना।
ठीक है ठीक है, वासु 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 थोड़े माहौल को गर्म किया जाए।
अगर आप देखेंगे वर्ल्ड के बेस्ट बैट्समैन स्ट्रगल करके 50 रन ही बना पाए, तो ये इतना आसान नहीं होगा।
वासु, माहौल को थोड़ा गर्म किया जाए। इंदौर में भी गया था मिथिलेश, जैसे कि इंदौर हर चीज में नंबर 1 होता है, इंडिया को चेयर करने में भी इंदौर नंबर 1 नजर आ रहा है।
बिल्कुल
वासु, जरा दिखाएं कि भोपाल वासी भी चेयर करने में कहीं पीछे नहीं है। चेयर अप कराइए जरा गेंदबाजों के लिए वासु।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ये यंग खिलाड़ी हमारे साथ मौजूद हैं और नेशनल यूथ अवार्डी शिवम भी हमारे साथ आज इस प्रोग्राम में। तो आप लोग से तो यही उम्मीद है कि युवा जोश कहीं ना कहीं दिखना चाहिए। इंडिया को कैसे चीयर कर रहे हैं? Hip hip hurray, hip hip hurray, Bharat माता की जय, भारत माता की जय, जीतेगा जीतेगा
इंडिया जीतेगा।
और झंडा जरा लहरा दीजिए, क्योंकि वहां झंडा लहरा रहा तो हमारा भोपाल कैसे पीछे रहे, है ना?
बिल्कुल।
तो देखिए सुमित, ये जोश है और ये हाई है, हाथों में तिरंगा है और तिरंगा हमेशा लहराता रहेगा। हमारा तिरंगा ऑलवेज फ्लाई हाई और यही देखने को मिलेगा। बस थोड़ा सा आप इंतजार करिए। बिल्कुल हमारे फैंस डिमोटिवेटेड नहीं है, हमारे साथ जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स है वो ये कह रहे हैं कि 240 ऐसे मत मानिए, गेंदबाजी इतनी मजबूत है कि 300 से कम ये स्कोर नहीं है और कंगारुओं को जीतना मुश्किल कर देगा भारत और जीतने भी नहीं देगा।
ठीक है, चलिए चलिए, ठीक है, चलिए ठीक है। इंदौर का जोश हमने देख लिया, भोपाल का जोश भी देख लिया, जरा रायपुर वासी छत्तीसगढ़िया में कितना जोश है भारतीय टीम को लेकर वो भी हम देखेंगे। युगल हमारे साथ जुड़े हुए हैं रायपुर से। युगल, पहले तो आप चेयर कराइए भारतीय गेंदबाजों के लिए, जो वहां पर क्रिकेट फैंस मौजूद हैं, पहले चेयर कराइए फिर बात कीजिए कि कितनी उम्मीद है उनको भारतीय गेंदबाजों से। युगल।
जी बिल्कुल सुमित, देखिए मैं सबसे पहले तस्वीर दिखाना चाहूंगा। देखिए एक बड़ा प्रोजेक्टर जो लगा हुआ है और किस तरह की यहाँ तस्वीर है। ये इंडोर स्टेडियम है, किस तरह की यहाँ की तस्वीर है और ये इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस तरह की यहाँ पर तस्वीर है। आइए, बिल्कुल बिल्कुल आइए इधर, बताएं क्या लगता है। एक पहले एक चेयर कर दीजिए, इंडिया इंडिया
इंडिया इंडिया।
क्या लगता है 240 रन पर्याप्त है?
देखिए फाइनल के हिसाब से देखा जाए तो 240 रन भी डिफिकल्ट होने वाला है ऑस्ट्रेलिया के लिए। एक स्कोर बोर्ड प्रेशर रहेगा ऑस्ट्रेलिया के ऊपर। इंडिया के पास भी अच्छी बॉलिंग है और पूरे टूर्नामेंट में अच्छा बॉलिंग किया है उन्होंने। जसप्रीत बुमराह है, सिराज है।
कौन कौन से ऐसे बॉलर हैं जिसपे अभी भरोसा है कि ट्रॉफी हमारे हाथ?
फिलहाल तो समी है और ये हो सकता है विकेट स्पिन करे तो इसके लिए जडेजा हमारे पास में अच्छा बॉलर है और हमें इन सबसे बड़ी उम्मीद है कि हमारी टीम को जरूर मैच जिता देंगे।
क्या उम्मीद है आप?
देखिए उम्मीद तो बरकरार है, इंडिया मैच जीत रही है। जैसे हमने देखा था 2000 वर्ल्ड कप में, 2011 वर्ल्ड कप में बैट्समैन ने मैच जिताया था, उसी प्रकार 2023 में हमारे बॉलर मैच जिता के लाएंगे और हम वर्ल्ड कप जीत रहे हैं इस बार।
Trophy trophy
India India India.
इस तरह के मैच का आयोजन हुआ है, इतने बड़े टीवी में मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम सब देखे, कैसा लग रहा है?
बहुत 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 एकदम बहुत अच्छा लग रहा है।
बिल्कुल यही जोश, यही जोश और यही जज्बा अभी जरूरी है भारतीय गेंदबाजों के लिए भी, हमारे देश के लिए भी।
बहुत सारे लोग आए हैं तो मजा आ रहा है। घर पे बैठ के देखते क्या।
राकेश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राकेश, वहां पर जो क्रिकेट फैंस हैं जरा चीयर अप कराएं सबसे पहले और उनसे बात करने की कितनी उम्मीद लगाए बैठे हैं वो अपने गेंदबाजों से। राकेश
जी हाँ, कहीं ना कहीं जो आखिरी जो उम्मीद कह सकते हैं वो गेंदबाजों से ही है। कितनी उम्मीदें हैं और आप लोग क्या चाहते हैं?
पूरी उम्मीद है भारत जीतेगा।
जरा चीयर अप कराइए राकेश, पहले चीयर अप कराइए जरा।
हमारे जितने बॉलर हैं मोहम्मद सिराज, शमी जीतेंगे। 240 रन को हम विनिंग टोटल बना के बताएंगे। भारत माता की जय, भारत इंडिया इंडिया।
लोगों का उत्साह अभी भी बरकरार है, उम्मीदें बाकी हैं और जो उम्मीदें हैं वो जो हमारे बॉलर हैं उन्हीं से पूरी उम्मीदें टिकी हुई हैं और लोगों को उम्मीद है कि यह वर्ल्ड कप भारत जीतेगी और जो बॉलर हैं उनके बदौलत वर्ल्ड कप भारत आएगा।
ठीक है, ठीक है, चलिए वासु मैं आपके पास आ रहा हूँ, वासु मैं आपके पास आ रहा हूँ। एक और सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा, एक्सपर्ट से भी आप एक सवाल कीजिए कि देखिए टारगेट छोटा है, ठीक है, लेकिन 83 का नहीं भूलना है वर्ल्ड कप, 183 भी हमने डिफेंड किए थे वहां पर। इसी ऑस्ट्रेलिया को इसी वर्ल्ड कप में 200 पर ऑल आउट कर दिया था, 200 भी नहीं बनने दिए थे। और जब शुरुआती झटके लगेंगे, और एक और बात, अंडर लाइट चेस करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, और ये तो वर्ल्ड कप का फाइनल है भाई साहब। वासु।
अब बिल्कुल देखिए, अंडर लाइट चेज करना मुश्किल होता है और इस समय हमने एक हमारे दर्शकों के लिए विकेट जो है वो तैयार किया हुआ है। आप यहाँ पे देखेंगे हमने भी अपना एक News18 का एक स्टेडियम बनाया हुआ है और हमारे जो एक्सपर्ट हैं उनके हाथों में बैट भी आपको नजर आ रहे होंगे। सर जरा आप बैट लेके यहाँ पर आइए और मैं आपसे थोड़ा सा आप स्टांस भी ले लीजिए। आपसे अब मैं ये समझना चाहूंगा कि बॉल कैसे टर्न होगा और पिच पे कैसे ग्रिप होगा और कैसे बाजू से निकल के कट लग सकता है ऑस्ट्रेलियन बैट्समैन का।
नहीं, बिल्कुल उन लोग जानते हैं और रुक कर भी उनको खेलना होगा क्योंकि टर्न तो बिल्कुल होगा ही होगा।
हाँ।
और हमारे पास चाइना मैन जो बॉलर हैं कुलदीप यादव, निश्चित रूप से बहुत ही अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और सभी को परेशान किया है इस वर्ल्ड कप में उन्होंने।
हम्म हम्म
और जड्डू जिस तरीके से आके उनका साथ देते हैं, और एक जड्डू की सबसे अच्छी खासियत कि वर्ल्ड क्लास में पहले ऐसे बॉलर जल्दी जल्दी ओवर डालते हैं, तो कंगारुओं के लिए इतना आसान नहीं रहेगा उनको खेलना।
हम्म हम्म
और टर्न तो होगा ही होगा और हमारे विकेट कीपर बहुत अच्छी कीपरिंग कर रहे हैं, निश्चित रूप से कैच पकड़े और आज इंडिया बिल्कुल हराएगी।
हम्म
और 2013 के बाद जो हम ICC एक भी इवेंट जीते नहीं है, आज विराम लगने जा रहा है।
हम्म ठीक है सतीश जी, अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप प्लीज यहाँ आइए और एक जरा स्टांस लेके ये थोड़ा सा हमें एक्सप्लेन कीजिए कि जब सामने से लाइट्स होती हैं तो वो बैट्समैन के लिए डिफिकल्टी क्रिएट करती हैं और उसमें ड्यू फैक्टर और टर्न वगैरह इन सब का क्या रोल होता है।
देखिए, लाइट्स तो कोई मेरे ख्याल से डिफिकल्टी नहीं क्रिएट करती, हाँ, लेकिन विकेट ज़रूर आज।
ठीक है वासु, मैं रोकना चाहूंगा आपको यहां पर। अहमदाबाद सीधे लिए चलते हैं दर्शकों को, जहां पर यह मैच हो रहा है। मौलिक हमारे साथ है। मौलिक, निराश किया बल्लेबाजों ने, लेकिन क्या जोश अभी भी उतना ही हाई है? क्योंकि ये जोश और जज्बा ही चाहिए आज इस वर्ल्ड कप को जीतने के लिए। मौलिक।
बिल्कुल जोश जज्बा है, उसकी बात करें तो ये स्टेडियम बाहर का माहौल है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि फिलहाल अभी मैच का एक शतक पूरा हो गया है, फिर भी आप माहौल देखना चाहते हैं तो माहौल देखिए, पूरा ग्राउंड के बाहर लोगों की तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है। कहीं ना कहीं जीत की आशा अपेक्षा जो है वो कहीं लोगों को दिखाई दे पड़ती है। फिलहाल कई सारे क्रिकेट स्टाफ जो है वो भी यहाँ पे मौजूद है क्रिकेट स्टेडियम के अंदर, और कई हमशक्ल जो है वो आए हैं, उनकी अपेक्षा आशा क्या है क्योंकि वो हर बार यहाँ आते रहते हैं, उनसे पूछने की बात करेंगे। सर, आज क्या कहेंगे आप, धनुष के हमशक्ल दिख रहे हैं?
Thank you. मैं धनुष का हमशक्ल हूँ और मैं सूरत से आया हूँ।
और आज इंडिया ने 240 रन मारे हुए हैं, लेकिन 240 रन ऑस्ट्रेलिया को भारी पड़ने वाले हैं क्योंकि इंडिया डे में खेली हुई है।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जोश जज्बा कम नहीं है, जोश बिल्कुल हाई है और जुनून भी हाई है। आप सभी हमारे साथ बने रहिएगा। फिलहाल यहां पर छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। इस गेंद की धार अभी देखनी बाकी ऑस्ट्रेलिया को। छोटा सा ब्रेक।